नमस्कार दोस्तों, मैं हूं HIMANSHU MAURYA और स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल TECHMECHGURUJI में। फ्रेंड्स, SSC के SSC में बहुत बड़ा बदलाव आया है दोस्तों। आपका जो टेंडर मिलना था SSC का वो मिल चुका है टीसीएस को, और टीसीएस के आते ही दोस्तों SSC में बहुत ही बड़ा बदलाव आया है जो आपके सामने लेके आया हूं दोस्तों। SSC CPO और SSC GD CONSTABLE का दोस्तों एडमिट कार्ड अभी नहीं आ पाया है, लेकिन EXAM DATE उन्होंने आउट कर दिया है। जल्दी से जल्दी दोस्तों अपना चेक कर लें आपका एग्जाम कब होने वाला है SSC CPO SI का और SSC GD CONSTABLE का। इसके अलावा दोस्तों क्या ऑफिशियल नोटिफिकेशन आई है SSC के थ्रू, जो कि आपको पता है SSC का टेंडर जो ले चुका है टीसीएस, और मुझे लगता है जितने भी एग्जाम SSC के फंसे हुए हैं सबको वो क्लियर कर देगा दोस्तों। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और दिखाते हैं क्या ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हुआ है, जिसमें आपका दिया हुआ है EXAM DATE SSC CPO का और SSC GD CONSTABLE का। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और दिखाते हैं पूरा प्रोसेस। ये देखिए दोस्तों आपके सामने ओपन कर दिया हूँ, ये आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं staff selection commission block number 12 CGO complex Lodhi road new Delhi. दोस्तों आपके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में क्या आया हुआ है उसको मैं दिखा देता हूँ आपको। देखिए दोस्तों यहाँ पे EXAM DATES आ चुके हैं, कुछ एग्जाम्स के इसके बारे में बात करने वाला हूँ। यहाँ पे देखिए पहला आपका एग्जाम होगा जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर का और जूनियर ट्रांसलेटर का, सीनियर हिंदी ट्रांसलेटर हिंदी प्राध्यापक एग्जामिनेशन 2018। दोस्तों इसका एग्जाम आपका हो रहा है 13 जनवरी 2019 को। वहीं पे दोस्तों आगे बात करते हैं examination of selection post phase 6 के लिए। उसका दोस्तों आपको जो एग्जाम होने वाला था मैट्रिकुलेशन लेवल और हायर सेकेंडरी लेवल और ग्रेजुएशन लेवल का, इसका एग्जाम दोस्तों आपका 16 जनवरी 2019 से लेकर 18 जनवरी 2019 तक होगा और 17 जनवरी 2019 से लेकर 18 एक 2019 तक होगा। और वहीं पे जो है ग्रेजुएशन लेवल का एग्जाम आपका 17 जनवरी 2019 से 18 जनवरी 2019 तक होगा। अब दोस्तों बात करते हैं तीसरे पोस्ट के बारे में, stenographer grade C and D की है, जिसका दोस्तों एग्जाम आपका 5 फरवरी 2019 से 7 फरवरी 2019 तक होगा। अब दोस्तों बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्म के बारे में, जिस जैसा कि आपको पता है कांस्टेबल जीडी का, जिसमें आपको टोटल पोस्ट मिल रही थी 54,953, और जिन लोगों ने अप्लाई किया था इसका फॉर्म आपका अगस्त के मंथ में लगभग आ चुका था। जिन्होंने अप्लाई किया था उनका EXAM DATE दोस्तों है 11 फरवरी 2019 से लेकर 11 मार्च 2019 तक। एक महीने दोस्तों आपका एग्जाम चलेगा। काफ़ी कैंडिडेट्स बहुत ज़्यादा है तो इसके लिए आपका एक मंथ एग्जाम चलेगा। अब उसमें कितने गैप होंगे, क्या क्या कैसे एग्जाम होगा, वो आपका एडमिट कार्ड आने पे और एग्जाम सिटी आने पे दोस्तों आप चेक कर सकते हैं। और दोस्तों बात करते हैं आप CPO SI का, जिसका आपने फॉर्म अप्लाई किया था मार्च में। काफ़ी टाइम के बाद SSC में कुछ चेंजिंग दोस्तों आ चुके हैं। और दोस्तों कुछ एसआई में, SSC में आपका कुछ लफड़ा हो गया था जिसकी वजह से आपका एग्जाम इसका नहीं हो पाया था। तो अब टीसीएस का टेंडर मिला है जिसकी वजह से वो तुरंत बहुत ही इंस्टेंट दोस्तों बहुत ही एक्टिव है टीसीएस इसके लिए, SSC के एग्जाम्स के लिए। अभी आपका सीजीएल का भी एग्जाम होना बाकी है जिसका फॉर्म आपने बहुत पहले भर चुके हैं। तो दोस्तों जो सीपीओ का एग्जाम आपका हो रहा है वो 12 मार्च 2019 से लेके 16 मार्च 2019 तक का टाइम मिला है दोस्तों, जिसमें आपका इसका एग्जाम करवाना है। इसको भी लगभग दोस्तों वन बारह से सोलह मतलब बारह चार सोलह बस चार पाँच दिन आपका जो है एग्जाम चलेगा दोस्तों सी पी ओ एस I का। इसमें दोस्तों दोस्तों की पोस्ट कम थी, बारह सौ तेईस पोस्ट था, इसलिए ज़्यादा कैंडिडेट्स नहीं है, इसलिए इसका एग्जाम तीन चार दिन में दोस्तों खत्म हो जाएगा। तो दोस्तों ये थी इन्फॉर्मेशन आज की। आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और दोस्तों जो हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों। और जिनका दोस्तों ये एग्जाम है, जो लोग भी फॉर्म को अप्लाई किए हैं वो तैयारी में लग जाए दोस्तों, टाइम बहुत ही कम है। अगर आप प्रिपरेशन अच्छे से करना चाहते हैं तो रिवीजन करना स्टार्ट कर दें और अच्छे से प्रिपरेशन कर लें दोस्तों। तो दोस्तों मिलते हैं फिर नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, best of luck.